Hello everyone, welcome to competition career point. मैं आज आप लोगों के लिए झारखंड पीजीटी हिंदी पेपर के अंतर्गत टेस्ट सीरीज नंबर सिक्स का आप लोग टेस्ट लगाएंगे और खुद से एनालिसिस करेंगे। 150 में कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं और ये यूट्यूब चैनल पर सबसे बेहतरीन टेस्ट सीरीज चल रहा है। इसके बाद भी टेस्ट सीरीज आने के चांसेस ज़्यादा हैं और जो लोग इसी टेस्ट को pdf फॉर्म में टेस्ट देना चाहते हैं तो 7004501486 इस पर आपको ओनली व्हाट्सएप पर मैसेज करना है कि टेस्ट सीरीज मुझे चाहिए, जो कि ये हर टेस्ट का आपको प्राइस पता है कि दस दस रुपया है, तो इस टेस्ट का भी है दस रुपया लगेगा इस टेस्ट का भी। और साथ में इसी व्हाट्सएप पर आपको टोटल सिलेबस का नोट्स जो कि pdf फॉर्म में मिलेगा, जो कि व्हाट्सएप में मिलेगा, और इंडिविजुअल टॉपिक का, इंडिविजुअल खंड का आप कैसे भी किसी प्रकार का नोट्स चाहते हैं जरूर इस नंबर पर मैसेज कीजिए कि सर हमको ये चाहिए, तो मिल जाएगा, जो कि पेड होंगे। शुरुआत करते हैं हम लोग। पहले नंबर प्रश्न जो है, गांव वाले निकाल देंगे तो क्या संसार में दूसरा गांव दूसरे गांव से ही नहीं है। रुपये हो तो हुक्का पानी का काम है, ना जात बिरदारी का। गोदान उपन्यास में यह कथन किसका है? आपके पास विकल्प है होरी, हीरा, गोबर, भोला। तो यहां से आपका विकल्प सी होगा गोबर। नेक्स्ट प्रश्न जो है, गोदान उपन्यास के पात्र नहीं है। नोहरी, चूहिया, मंगरू साहू, लक्ष्मी। तो विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा आपका लक्ष्मी। यहां पर आपको असंगत बताना है। सोना का पति का नाम मथुरा था, रूपा का पति का नाम रामसेवक था, झुनिया का पति का नाम गोवर्धन था, सिलिया का पति का नाम दातादीन था। तो जब आप गोदान उपन्यास पढ़े होंगे तो आपको बिल्कुल यह समझ में आ रहा होगा कि ये विकल्प डी आपका यहां से ये असंगत है। नेक्स्ट है, गोदान की भाषा है अस्पष्ट, सरल, क्लिष्ट, कठिन। तो विकल्प बी सही जवाब हो जाएगा। गोदान की नगर कथा की प्रमुख स्त्री पात्र कौन है? पुनिया, धनिया, मालती, नोहरी। विकल्प सी आपका सही जवाब। गोबर शहर से कितने रुपये कमा कर लाता है? एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ। विकल्प बी हो जाएगा दो सौ।
मैला आंचल कहानी का कथा क्षेत्र है बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। तो विकल्प बी हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट प्रश्न जो है, किसानों की साल भर की कमाई का लेखा जोखा कहाँ होता था? तहसीलदार के घर पर, खम्हार में, खेत में, बाजार में। विकल्प बी हो जाएगा खम्हार में। नेक्स्ट प्रश्न है, मेरीगंज के मजदूरों को प्रत्येक दिन कितनी मजदूरी मिलती है? एक रुपया, सवा रुपया, डेढ़ रुपया, ढाई रुपया। तो विकल्प ब हो जाएगा सवा रुपया। नेक्स्ट है, नेपाली लड़कियों की तस्करी करने वाला कट्ठा कट्ठा थाना का सेक्रेटरी है। कालीचरण, सुमित दास, दुलारचंद कापड़ा, बामन दास। विकल्प स आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, गांव में तीसरी शक्ति का कर्तव्य कौन पूरा करते रहते हैं? ब्राह्मण, राजपूत, यादव, कायस्थ। विकल्प ए होगा ब्राह्मण। नेक्स्ट है, जात दो ही हैं, एक गरीब और दूसरी अमीर। मैला आंचल उपन्यास में यह कथन किसका है? बामन दास का, बलदेव का, डॉक्टर प्रशांत का, कालीचरण का। तो विकल्प यहां से आपका डी सही जवाब हो जाएगा, कालीचरण। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से स्कंदगुप्त नाटक का पात्र नहीं है। चक्रपालित, बंधु वर्मा, भीम वर्मा, सिंहरण। तो विकल्प यहां से आपका डी सही जवाब होगा, सिंहरण। नेक्स्ट प्रश्न है, देवसेना को हूणों के हाथों से कौन बचाता है? स्कंदगुप्त, पर्णदत्त, कमला, कोई नहीं। तो विकल्प बी आपका सही जवाब होगा। सर्वनाग की पत्नी का नाम क्या है? कमला, रामा, आनंद देवी, इनमें से कोई नहीं। तो विकल्प आपका यहां से बी सही जवाब होगा, रामा। नेक्स्ट है, आवेदना मिली विदाई किसका कथन है? मातृगुप्त, देवसेना, मुदगल, विजया। अब ये बहुत फेमस कथन है या गीत है, जो भी बोलिए, तो ये है आपका विकल्प बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त नाटक में मालव के धन कुबेर की कन्या कौन है? जयमाला, देवसेना, विजया, मालिनी। तो विकल्प सी आपका सही जवाब होगा, विजया।
नेक्स्ट है, आचार्य वररुचि उज्जैनी से कालिदास के पास क्यों आए हैं? आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं, विकल्प ए, विकल्प बी, विकल्प सी, विकल्प डी। तो यहां से विकल्प आपका सी सही जवाब हो जाएगा। दो रथ, रथवा और चार अश्वारोही उनके साथ हैं। यहां वक्ता कौन है? मल्लिका, मातुल, कालिदास, अंबिका। विकल्प बी हो जाएगा मातुल। एक बार प्राण ले सकता है तो उंगलियों का कोमल स्पर्श प्राण दे सकता है। यहां वक्ता कौन है? विकल्प सी होगा कालिदास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता कालिदास में नहीं है? नाटक का नायक, कश्मीर का सेनापति, मल्लिका का प्रेमी, सम्राट विक्रमादित्य की दरबारी कवि। विकल्प बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नाट्य केंद्र से जुड़ी हुई दो नागरियों के नाम हैं, अनुस्वार, अनुनासिक, विलोम, प्राणायाम, रंगनी, संगनी, इनमें से कोई नहीं। विकल्प आपका सी आपका सही जवाब होगा। भारत दुर्दशा का पात्र नहीं है, आलस्य, मदिरा, अंधकार, लज्जा। विकल्प डी हो जाएंगे लज्जा। भारत दुर्दशा के पांचवें अंक के संदर्भ में सही है। चार विकल्प दिए हैं, विकल्प डी आपका सही जवाब होगा। शमशान में कुत्तों, कौवों, सियारों के बीच फटे हाल भारत का प्रवेश होता है। भारत दुर्दशा के किस अंग का दृश्य है? विकल्प आपका बी सही जवाब होगा, दो, दूसरे अंक में। भारत दुर्दशा अतीत गौरव की चमकदार स्मृति है, आंसू भरा वर्तमान है और भविष्य निर्माण की भव्य प्रेरणा है। इसमें भारतेंदु का भारत प्रेम करुणा की सरिता के रूप में उमड़ चला आया है, आशा की किरण के रूप में झिलमिला उठा है। किसका कथन है ये? आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं यहां पर, तो आपका यहां से विकल्प आपका ये सही जवाब हो जाएगा।
भारत दुर्दशा नाटक के संबंध में बातों पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है, भारत दुर्दशा नाटक का प्रकाशन 1880 ईस्वी में हुआ है। आप कहीं कहीं बुक में देखिएगा ना, इसका जगह आपको 1875 भी देखने को मिलेंगे, 1876 भी देखने को मिलेंगे। तो देखिए इस पर मैंने प्रीवियस वीडियो में 1875 या 76 लेकर बताया था, और यहाँ पर देखिए किसी बुक में दिया 1880 दिया हुआ है। तो देख लीजिए आपका, आपके अनुसार कौन सा आंसर सही रहेगा, 1880 होगा, 1875 होगा, 1876 होगा। कोई कोई बोलता है 1876 होगा, कोई कोई बोलता है 1880 होगा, और कहीं कहीं बुक में लिखा हुआ 1875 भी देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर जो लिखा हुआ ये प्रकाशन, ये बिल्कुल यहाँ पर इस जो मैं प्रश्न लाया हूँ उसके लिए ये भी बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन का अनुसार भी आप लोग वहाँ से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो 1875 दिया है, 76 दिया है, 80 दिया है, कोई एक ही देना चाहिए। अगर देख लीजिएगा आपको आपके अनुसार जो भी आंसर होगा आप कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर देखिए पांच, पांचों पॉइंट दिए हैं, ए दिए हुए हैं, बी दिए हुए हैं, सी दिए हुए हैं, डी दिए हुए हैं, ई दिए हुए हैं। ओके, आप लोग पढ़ लिए होंगे इसके बारे में। और उसके बाद देखिए आपको सही उत्तर चयन करना है, केवल ए डी ई, केवल A B E, B C E और बी डी ई। तो यहाँ से आपका देख लीजिए, यहाँ से आपका देखिए बी डी ई सही है। देखिए आपका बी आपका करेक्ट है, डी भी सही है, ई भी सही है, बाकी यहाँ पर दो है वो रॉन्ग है। आपका पूछा है सही वाला, तो सही क्या हो जाएगा, विकल्प डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, हल्कू और मुनि प्रेमचंद की किस कहानी के पात्र हैं जी? बेटों वाली विधवा, आलोक ओझा कहानी, पूस की रात कहानी, दिल की रानी। तो आप लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे होंगे, विकल्प बी सही जवाब। बेटों वाली विधवा कहानी का पात्र है फूलमती, करुणा, रामप्यारी, गोपा। तो विकल्प आपका ये होगा फूलमती। हरिधन गुमार, हरिधन गुमानी और मंगरू किस कहानी के पात्र हैं? घर जमाई, ज्योति, झांकी, दिल की रानी। तो ये बिल्कुल ये आपका सही जवाब होगा, घर की, घर जमाई कहानी। नेक्स्ट है यहाँ पर कथन लिया गया है, छकोड़ी ने मुंह लटकाए कुर्ता पहना और इस तरह कांग्रेस दफ्तर चला जैसे कोई मरणासन रोगी को देखने के लिए वैद्य को बुलाने जाता है। यह कथन किस कहानी से ली गई है? तवान, झांकी, लांछन, रसिक संपादक। विकल्प ए होगा, तवान कहानी से लिया गया है।
यहां पर देखिए असंगत बताना है। ठाकुर का कुआं, गंगी, कायर, प्रेमा, दिल की रानी, हबीब, धिकार, मुलिया। यहां पर यह कहानी दी है, उसके पात्र दिए हैं, तो बिल्कुल आप लोग डी सही जवाब करेंगे, धिकार। नेक्स्ट है असंगत बताइए। ईदगाह कहानी का नायिका हामिद है, शांति कहानी के नायिका गोपा है, जयदेव झांकी कहानी का पात्र है, मैना सुभागी कहानी का पात्र है। तो यहां से विकल्प आपका डी सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न जो है, राम प्यारी की बहन का क्या नाम था? लक्ष्मी, मुलिया, राम दुलारी, मुन्नी। तो विकल्प आपका यहां से सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानसरोवर भाग एक के किस कहानी में मुरादाबाद स्टेशन का जिक्र हुआ है? गुल्ली डंडा कहानी, नशा कहानी, बड़े भाई साहब, झांकी कहानी। तो विकल्प बी हो जाएगा नशा कहानी। मानसरोवर भाग एक में कौन सी कहानी सम्मिलित नहीं है? शिकार, सुभागी, अनुभव, मधुआ। तो यहां से विकल्प डी हो जाएगा मधुआ। नेक्स्ट प्रश्न जो है, लोक के संदर्भ में निम्न से असत्य कथन कौन सा है? आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं। विकल्प ए आपका असत्य है, तो यहां से विकल्प आपका ए सही जवाब। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर, निम्न से कौन सा कथन असत्य है? यहां पर भी चार विकल्प दिए हुए हैं, तो विकल्प यहां से भी ए आपका सही जवाब हो जाएगा। भक्ति का स्थान मानव हृदय है, वहीं किसके संयोग से उसका प्रादुर्भाव होता है? विकल्प सी श्रद्धा और प्रेम। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार हृदय से क्या की जा सकती है? श्रद्धा, सहानुभूति, प्रीति, भक्ति। विकल्प डी भक्ति।
मनुष्य के हृदय को प्राकृतिक दशा में कौन ले जाता है? प्रेम, लोभ, श्रद्धा, कविता। विकल्प डी कविता। चाणक्य जिस समय अपनी नीति का की सफलता के लिए किसी निष्ठुर व्यापार में प्रवृत्त दिखाई पड़ता है, उस समय वह दया, करुणा आदि सब मनोविकारों या भावों से परे दिखाई पड़ता है। यह कथन निबंध के कौन से अंश से लिया गया है? तो विकल्प बी आपका सही जवाब होगा, काव्य और व्यवहार। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आनंद की साधना अवस्था किससे संबंधित है? बुद्धि पक्ष, उपभोग पक्ष, प्रयत्न पक्ष, हृदय पक्ष। तो विकल्प यहां से सी हो जाएगा, प्रयत्न पक्ष। देखिए ये प्रश्न जो है, शायद ये प्रश्न आपकी इस बार एग्जाम में आने का चांस ज्यादा है, इसलिए इस प्रश्न को वीवीआई कर लीजिएगा आप लोग। ये, ये जो, जो मैं प्रश्न कर लिया हूं, ये अब काव्य में लोक मंगल की साधना अवस्था से संबंधित प्रश्न है। अब कि ये प्रश्न मुझे लगता है कि हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट चांस है यही प्रश्न आपका आएंगे, तो ध्यान में रखिएगा इस प्रश्न को। एक जाति को मूर्ति पूजा करते देख दूसरी जाति के मत प्रवर्तक ने उसे गुनाहों में दाखिल किया है। यह कथन किस निबंध से संबंधित है? श्रद्धा, भक्ति, करुणा, भाव या मनोविकार, उत्साह। तो विकल्प यहां से सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, आचार्य शुक्ल के किस रचना के लिए इनको देव पुरस्कार प्राप्त हुआ था? चिंतामणि भाग दो, चिंतामणि भाग एक, चिंतामणि भाग तीन, उपरोक्त सभी। तो विकल्प आपका बी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोहन राकेश का कौन सा नाटक अधूरा है? पैरों तले की जमीन, लहरों के राजहंस, आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे। विकल्प आपका ए सही जवाब होगा, पैरों तले की जमीन।
नेक्स्ट है, इतिहास का अनुशीलन किसी भी जाति को अपना आदर्श संगठित करने के लिए अत्यंत लाभदायक होता है। यह पंक्ति किस नाटककार की है? जयशंकर प्रसाद, हरिकृष्ण प्रेमी, उदयशंकर भट्ट, लक्ष्मी नारायण मिश्र। विकल्प आपका ए सही जवाब हो जाएगा। कृष्णार्जुन युद्ध नाटक किसने लिखा है? चार विकल्प दिए हुए आपके पास, वृंदावन लाल वर्मा, धर्मवीर भारती, माखनलाल चतुर्वेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो यहां से विकल्प आपका सी सही जवाब होगा, माखनलाल चतुर्वेदी। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक कौन है? यहां से आपका विकल्प डी सही जवाब होगा। कौन मिश्र बंधुओं में नहीं है? गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र, कृष्ण बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र। विकल्प सी सही जवाब होगा, ये आपको मिश्र बंधु में शामिल नहीं है। बाकी गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र और सुखदेव बिहारी मिश्र, ये सब सारे मिश्र बंधु से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न जो है, सुकून की तलाश जो कि गजल है, किसकी रचना है? विकल्प बी होगा सही जवाब, शमशेर बहादुर सिंह की है। इनमें से कौन ललित निबंधकार नहीं है? विद्यानिवास मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, कुबेर नाथ राय। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी सही हो जाएगा, ये ललित निबंधकार नहीं है। रणेंद्र जी की कौन सा उपन्यास मुंडा जनजाति पर केंद्रित है? विकल्प आपके पास है ग्लोबल गांव के देवता, गायब होता हुआ देश, रात बाकी, मिशन झारखंड। तो विकल्प आपका ए सही जवाब होगा, ग्लोबल गांव का देवता। रणेंद्र जी का कौन सा आदि कौन सा उपन्यास जो आदिवासी समाज की समस्याओं का चित्रण किया गया है?
और इसका देखिए यहाँ पर रणेंद्र जी का नेक्स्ट है फिफ्टी थ्री नंबर जो है, रणेंद्र जी का कौन सा उपन्यास मुंडा जनजाति पर केंद्रित था? तो इसका जो विकल्प होगा बी हो जाएगा। आप लोग मुझसे मिस्टेक हो गया, सो माफ कर दीजिएगा। देखिए ये आपका जो बाय मिस्टेक हो गया था, तो ये जो रणेंद्र जी का जो उपन्यास है, ये जो इसका जब जो विकल्प आपका सही होगा गायब होता हुआ देश है, जो कि मुंडा जनजाति पर केंद्रित है ये। और अभी जो नेक्स्ट जो प्रश्न भी करने वाले हैं 54, इसका जो होगा बिल्कुल ए सही जवाब होगा, ग्लोबल गांव का देवता। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य का प्रथम हिंदी मासिक पत्रिका का नाम क्या है? घरबंधु, राष्ट्रीय भाषा, आर्यवर्त, डेली प्रेस। विकल्प ए हो जाएगा घरबंधु। नेक्स्ट है, कविता को कल्पना के कानन की रानी किसने कहा है? निराला, पंत, प्रसाद, महादेवी। तो विकल्प ए होगा निराला। मुक्त छंद में लिखी हिंदी की प्रथम कविता है जूही की कली, आंसू, गुंजन, प्रेसी। विकल्प ए होगा जूही की कली। हिंदी नई चाल में ढली पूछा जा सकता है, हिंदी नई चाल में ढली कब? अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इसे किस पुस्तक में अंकित किया है? देखिए यहां से आपको तीन प्रश्न बनेंगे, मैं बताता हूं। पहले पूछा जाएगा कि हिंदी नई चाल में ढली कब, कब मैंने कि इसका किया गया था लॉन्च, प्रकाशन कब किया गया था, साथ में किसके द्वारा लिखा गया है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र। आप यह पूछा जाए कि किस पुस्तक में अंकित है, तो यहां से आपको बताना है, ये चीज है। तीन प्रश्न हुआ, ये तीनों प्रश्नों का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो विकल्प आपका है कालचक्र, विद्या सुंदर, नील देवी, भारत दुर्दशा। तो यहां से विकल्प ए हो जाएगा कालचक्र। नेक्स्ट है, हिंदी प्रदीप अखबार किससे संबंधित है? प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, लाला श्रीनिवास दास, राधा कृष्ण दास। तो विकल्प यहां से क्या हो जाएगा, बी आपका सही जवाब होगा बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट है, सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में आगे ने किस पत्रिका का संपादन किया जिसके माध्यम से प्रयोगवादी काव्य आंदोलन को शक्ति मिली? हंस, प्रतीक, रूपाभ, समन्वय। तो बिल्कुल यहां से बी आपका सही जवाब हो जाएगा, प्रतीक।
केदारनाथ सिंह और सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का संबंध किस सप्तक से है? तार सप्तक, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक। विकल्प आपका सी सही जवाब हो जाएगा। प्रगतिवाद की प्रमुख प्रवृत्तियों में से कौन सी प्रवृत्ति नहीं थी? आपके पास चार विकल्प दिए हुए हैं। विकल्प आपका यहां से सी आपका सही जवाब जवाब होगा। सम, समकालीन कविता का कवि निम्नलिखित में से कौन नहीं है? विकल्प डी होगा केदारनाथ अग्रवाल। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य में व्यंग के आधार स्तंभ है श्याम सुंदर दास, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, हरिशंकर परसाई, राम वृक्ष बेनीपुरी। तो विकल्प सी आपका सही जवाब होगा। ये भी आपका इस बार प्रश्न आने का चांसेस है, हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य में प्रचलित विधा है लघु कथा, कहानी, उपन्यास, नाटक। तो विकल्प ए हो जाएगा लघु कथा। देश प्रेम है क्या? देश प्रेम है क्या? प्रेम ही तो है। इस प्रेम का आलंबन क्या है? सारा देश अर्थात मनुष्य, पशु, पक्षी, नदी, नाले, वन सहित सारी भूमि। उक्त कथन किसका है जी? महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, श्याम सुंदर दास। तो आप लोग यहां से बिल्कुल भी सही जवाब दे रहे होंगे, रामचंद्र शुक्ल जी का है। हिंदी नवरत्न के लेखक निम्न से कौन से रचनाकार हैं इसमें से? महावीर प्रसाद द्विवेदी, मिश्र बंधु, प्रताप नारायण मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो बिल्कुल यहां से सही जवाब होगा मिश्र बंधु। नेक्स्ट है, रीतिकाल की भूमिका, रस सिद्धांत, कमाइनी के कमाइनी के अध्ययन की समस्या नामक आलोचनात्मक ग्रंथ किस रचनाकार के हैं? तो आपके पास जो विकल्प है डॉक्टर नागेंद्र आचार्य शुक्ल, बाबू गुलाब राय, डॉक्टर रघुवंश। तो यहां से विकल्प बी सही जवाब हो जाएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। नेक्स्ट है, कविता के नई प्रतिमान में से किस लेखक को केंद्र में रखकर आलोचक हिंदी कविता को समझाने का प्रयास किया है? निराला, प्रसाद, मुक्तिबोध, महादेवी वर्मा।
विकल्प सी हो जाएगा मुक्तिबोध। नेक्स्ट है, विशुद्ध आलोचना ग्रंथ है भक्तमाल, प्रियंवदा, रामचरितमानस, राम की शक्ति पूजा। तो विकल्प यहां से ये सही जवाब हो जाएगा भक्तमाल। आठ छाप की स्थापना कब हुई थी? 1560 ईस्वी, 1600 ईस्वी, 1565 ईस्वी, 1570 ईस्वी। तो विकल्प यहां से 1565 ईस्वी हो जाएगा। नेक्स्ट है, ढोला मारू रा दूहा के रचयिता कौन है? चार विकल्प है आपके पास। विकल्प ए हो जाएगा कलोल। नेक्स्ट है, जैन साहित्य की रास परंपरा के प्रथम ग्रंथ भरतेश्वर बाहुबली रस रास के रचनाकार कौन है? चार विकल्प यहां पर भी आपके हैं। विकल्प ए के आपका ए सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, शंकराचार्य ने सामाजिक एकीकरण के लिए किस दार्शनिक आध्यात्मिक ऐक्य का निरूपण किया है? तो विकल्प यहां से आपका सी सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, किस कवि की कविता का हृदय वेद कथा को लक्ष्य करके उसे नावक के तीर कहा गया है? बिहारी, घनानंद, पद्माकर, देव। विकल्प ए होगा सही जवाब। इनमें से हरिवंश हरिवंश राय बच्चन की रचना कौन सी है? मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण। विकल्प बी सही जवाब होगा मधुशाला। मैं नीर भरी दुख की बदरी पंक्ति किस कवित्री की है? महादेवी वर्मा, मीराबाई, उषा देवी मित्रा, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो विकल्प आपका यहां से ए सही जवाब होगा महादेवी वर्मा। खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना गया है? कामायनी, प्रिय प्रवास, जयद्रथ वध, जय भारत। विकल्प बी होगा प्रिय प्रवास। गांधी जी द्वारा संपादित किस साप्ताहिक समाचार पत्र का गुजराती संस्करण नवजीवन नाम से प्रकाशित किया गया था? Young India, Harijan, Indian opinion opinion, Harijan Sevak. तो विकल्प आपका ए सही जवाब होगा यंग इंडिया।
सरस्वती पत्रिका के संस्थापक कौन थे? प्रेमचंद, चिंतामणि घोष, श्री नारायण चतुर्वेदी, महाप्रसाद द्विवेदी। तो बिल्कुल विकल्प सी सही जवाब होगा, चिंतामणि घोष। रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी पर किस किस साल या किस वर्ष भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर। तो विकल्प डी आपका सही जवाब होगा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। हिंदी साहित्य का कौन सा काल मुख्यतः राजनीति, संघर्ष और युद्धों का काल रहा काल रहा है? तो विकल्प आपका यहां से सी होगा, आदिकाल। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य में विद्यापति की पदावली किस काल की रचना है? आदिकाल, रीतिकाल, भक्तिकाल, मध्यकाल। विकल्प ए हो जाएगा आदिकाल। मुझे चांद चाहिए किस विधा की रचना है? कहानी, कविता, नाटक, उपन्यास। विकल्प डी उपन्यास। उदंत मार्तंड के प्रथम संपादक कौन थे? विकल्प डी सही जवाब होगा जुगल किशोर। 86 नंबर जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है? विकल्प डी आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, लाल चंद्रिका के रचनाकार कौन है? लल्लू लाल जी, सदल मिश्र, गंगा प्रसाद शुक्ल, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। विकल्प ए आपका सही जवाब होगा, लल्लू लाल जी। नेक्स्ट है, अपभ्रंश भा अपभ्रंश भाषा के बारे में सही कथन है जी। अपभ्रंश भाषा की साहित्यिक रचना का उल्लेख सर्वप्रथम वल्लभी के राजा धारसेन के शिलालेख में मिलता है। अपभ्रंश शब्द का शाब्दिक अर्थ है बिगड़ा हुआ, गिरा हुआ, पतन। अपभ्रंश भाषा में साहित्य रचना का आरंभ आठवीं सदी से हुआ है। बिल्कुल विकल्प डी आपका सही जवाब होगा।
अपभ्रंश में एक शब्द के कितने रूप कितने रूप मिलते हैं? चौबीस, अठारह, छः, बारह। तो विकल्प यहां से सी आपका सही जवाब होगा छह। नेक्स्ट प्रश्न जो है, अवहट्ट में किस नई स्वर ध्वनि का विकास हुआ है? चार विकल्प दिए हुए हैं। विकल्प डी सही जवाब होगा औ। पुरानी हिंदी के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? विकल्प आपका ए आपका सही है, जो कि एक गलत कथन है। अब इसी को आपको पहचानना था कि कौन सा गलत है। स्वाधीनता आंदोलन के समय राष्ट्रभाषा हिंदी के विकास के लिए इनमें से किसके सुझाव पर दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की स्थापना की गई है? राजा गोपालचारी, बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, बाबूराव विष्णु पराड़कर। तो विकल्प सी होगा महात्मा गांधी। निम्नलिखित से कौन सा सुमेलित नहीं है? विकल्प डी सही जवाब हो जाएगा आपका यहां पर। मध्यकाल में अवधि के साहित्यिक स्वरूप को समृद्ध करने में किसकी भूमिका नहीं रही है? नूर मोहम्मद, मतीराम, मंझन, कुतुबन। तो यहां से विकल्प आपका बी सही जवाब हो जाएगा, मतीराम। नेक्स्ट है, मुल्ला दाऊद की भाषा है। विकल्प डी आपका सही जवाब होगा, ठेठ अवधि। देवनागरी लिपि में सुधारों का आरंभिक प्रयत्न किसने किया है? विकल्प डी महादेव गोविंद रानाडे। नागरी लिपि में मात्राओं को व्यंजन के बाद दाहिनी ओर अलग से रखने का सुझाव किसने दिया? विकल्प सी होगा गोरख प्रसाद। हिंदी की उपभाषाएं कितनी है? तीन, चार, पांच, छह। विकल्प सी पांच।
शौरसेनी अपभ्रंश से उत्पन्न भाषाएं हैं। विकल्प बी आपका सही जवाब होगा, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती। झारखंड की सबसे लोकप्रिय लोकभाषा क्या है? भोजपुरी, नागपुरी, खोरठा, पच पंचपरगनिया। तो विकल्प बी होगा नागपुरी। किस भाषा का संबंध झारखंड से नहीं है? खड़िया, हो, मुंडारी, डोगरी। तो विकल्प डी सही जवाब होगा डोंगरी या डोगरी। नागपुरी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी, ओलचिकी लिपि, वालंगचिपी, तोलंगसिकी। विकल्प यह होगा देवनागरी। कार्यालय कार्य में नोटिंग का अर्थ क्या है? टिप्पण लिखना, ज्ञापन लिखना, मसौदा लिखना या सूचना। क्या हो जाएगा यहां से? बिल्कुल विकल्प ए आप लोग सही जवाब दे देंगे, टिप्पण लिखना। देखिए 105 नंबर प्रश्न यहां पर है, यहां से शुरू है। प्रारूपण के अन्य पर्याय शब्द हैं आलेखन, प्रालेखन, मसौदा लेखन, ये सभी। तो यहां से विकल्प डी आपका सही जवाब होगा, ये सभी। हिंदी व्याकरण के अनुसार संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पांच, छह। तो विकल्प सी होगा पांच। नेक्स्ट प्रश्न जो है, संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो वाक्य के अन्य शब्दों खासकर क्रिया से अपना संबंध प्रकट करता है क्या कहलाता है? वचन, लिंग, अव्यय, कारक। तो विकल्प डी आपका सही जवाब होगा कारक। नेक्स्ट है, निम्न में से किस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है जबकि वह एक राज्य की राजकीय भाषा है? अंग्रेजी, सिंधी, उर्दू, संस्कृत। विकल्प ए आपका सही जवाब होगा अंग्रेजी। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? हैदराबाद, वाराणसी, मैसूर, उज्जैन। विकल्प सी होगा मैसूर।
नेक्स्ट है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर, पंद्रह सितंबर, दो अक्टूबर, तीन दिसंबर। तो आप लोग सही जवाब देंगे चौदह सितंबर, विकल्प ए आज सही जवाब होगा। नेक्स्ट है एक सौ ग्यारहवें नंबर प्रश्न जो है, क्षमा, दान, तप, त्याग, मनोबल सबका लिया सहारा, पंक्ति कुरुक्षेत्र के किस सर्ग में है? तो ये तीसरे सर्ग में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, यहां पर भी पंक्ति ही लिखी हुई है, ये भी पूछा है पंक्ति कुरुक्षेत्र किस सर्ग से लिया गया है। ये जो लिया गया है फिफ्थ सर्ग से, पंचम सर्ग से लिया गया है। और सबसे जब पंचम पंचम सर्ग सर्ग जब पढ़ना शुरू कीजिएगा तो सबसे पहली लाइन यही है आपके पास है, शारदे। इसलिए मैं बता रहा हूं कि जितनी भी सर्ग हैं कम से कम उसका जो जहाँ शुरुआत होता है, जिस जिस सर्ग का जहाँ शुरुआत होता है, चाहे आप कामायनी के ले लीजिए, चाहे आपका ये इसका ले लीजिए, कुरुक्षेत्र के लीजिए, सारे सर्ग का मैंने कि आपको याद होना चाहिए कहाँ कहाँ शुरू हो रहा है और कहाँ कहाँ अंतिम हो रहा है, उस पॉइंट को भी याद रखेंगे आप लोग, क्योंकि वहाँ से भी प्रश्न बने हुए हैं प्रीवियस ईयर। कुरुक्षेत्र के किस सर्ग में सच्ची शांति और कृत्रिम शांति का उल्लेख है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो विकल्प यहां से आपका डी सही जवाब होगा, चतुर्थ चतुर्थ सर्ग। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र प्रतीक है युद्ध का, प्रेम का, सत्य का, उपरोक्त सभी। तो कुरुक्षेत्र आप लोग समझ लोगे युद्ध का, तो विकल्प ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र में पविकाय कहा गया है? विकल्प सी आपका सही जवाब होगा भीम। यहां पर भी देखिए, कौन तुम, यहां शुरू है, आप पूछा जा रहा है यह पंक्ति कामायनी के किस सर्ग का है। तो ऐसे ही से प्रश्न बनते हैं आपके एग्जाम में। वही मैं बता रहा हूं कि जो, जो सर्ग आपको पढ़ने हैं, जैसे श्रद्धा, चिंता, लज्जा, इस सर्ग का पहला जो पंक्ति है उसे याद रखिए, उसका अंतिम पंक्ति भी याद रखिए, और जो उसमें फेमस पंक्ति है ना, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गया, उस पंक्ति को भी आपको याद रखना है। तो यहां से आपको क्या हो जाएगा बताइए? तो विकल्प सी हो जाएगा श्रद्धा सर्ग। कामायनी में लज्जा किसकी प्रतिकृति है? रति की, काम की, ईड़ा की, श्रद्धा की। विकल्प ए हो जाएगा रति की।
कामायनी में अरि व्याधि की सूत्रधारिणी किसे कहा गया है? सदा, ईड़ा, चिंता, लज्जा। विकल्प सी होगा चिंता। कामायनी में कितने सर्ग हैं? तेरह, सत्रह, पंद्रह, उन्नीस। विकल्प सी हो जाएंगे पंद्रह। और सारे सर्ग का आपको क्रम वाइज याद होना चाहिए। ऐसे ही प्रश्न पूछेंगे कि सदा सर्ग के बाद कौन सा सर्ग आता है, या सदा सर्ग के बाद आ, कौन सा सर्ग आता है, सदा कितने नंबर का सर्ग है, माने ये जो है ना आप अच्छे से माने कि पढ़ लीजिए उसको, ताकि आपका यहाँ से जो प्रश्न बनेंगे आपका एकदम बिल्कुल सही हो जाएंगे। अंतिम कौन है, प्रथम कौन है, इस टाइप द्वितीय कौन है, इस सारे याद कर लीजिए क्रम बाई क्रम। और सारे का जो प्रतीक है, जो प्रतीक है उसे भी याद रखें आप लोग। कामायनी में जयशंकर प्रसाद मनु को कैसा पुरुष मानना उचित समझते हैं? विकल्प डी हो जाएगा ऐतिहासिक। राम की शक्ति पूजा के अनुसार राम रावण युद्ध के दौरान कौन केवल प्रबुद्ध था? विकल्प आपका यहां से सी होगा हनुमान। राम की शक्ति पूजा में लीला सहचर किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? हनुमान, सीता, लक्ष्मण, सीता। सीता यहां पर डबल लिखा गया है, तो विकल्प यहां से ए होगा हनुमान। नेक्स्ट है, राम की शक्ति पूजा की कथा के कितने सोपान हैं? दो, तीन, चार, पांच। विकल्प डी हो जाएंगे पांच। नेक्स्ट है, सुग्रीव, विभीषण, जामवान, जाम्बवान, अंगद, नील, नल, हनुमान, गवाक्ष आदि पर्वत शिखर पर क्यों एकत्र हुए हैं? विकल्प सी सही जवाब हो जाएगा। राम की शक्ति पूजा के विषय में कौन सा कथन असत्य है? देखिए ये आपका विकल्प सी सही जवाब होगा। राम की शक्ति पूजा कथानक रामचरितमानस पर आधारित है, ये बिल्कुल असत्य कथन है। कवि ने सरोज की मृत्यु के कितने समय बाद लिखी?
विकल्प ए हो जाएगा दो वर्ष बाद। सरोज स्मृति कविता के रचनाकार कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, अगय तुलसीदास। तो यहां से विकल्प आपका ए सही जवाब होगा, निराला जी। सरोज के हृदय में किसकी सुंदर छवि झलकने लगी? स्वयं की, निराला की, प्रिय यानी पति की, परमात्मा की। विकल्प सी होगा, प्रिय यानी पति की। देखिए अशब्द अधरों का सुना, देखिए यहां पर अब ये पूछा है कि ये जो प्रस्तुत पंक्ति जो है वह किस कविता से लिया गया है या किस कविता में संग्रहित है? तोड़ती पतल, बादल राग, सरोज स्मृति, प्याला। तो विकल्प आपका डी होगा, सरोज स्मृति। सरोज स्मृति कविता में कवि ने मुख्य रूप से किसका वर्णन किया है या सरोज स्मृति की नायिका कौन है? शकुंतला, निराला, सरोज, सरोज की नानी। विकल्प सी हो जाएगा सरोज। ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है या ऐसा प्रश्न, दोनों में याद रखिएगा, दोनों का आंसर सरोज ही होगा। यहां पर भी देखिए पंक्ति लिखी हुई है यहां पर, और प्रस्तुत पंक्ति अयोध्या कांड के किस कांड से है लिया गया है। चार विकल्प है यहां पर। विकल्प आपका ए सही होगा, सुमंत्र का अयोध्या लौटना। रामचरितमानस के अयोध्या कांड में कौन कौन से संवाद है? श्री राम भरत संवाद, वशिष्ठ भरत संवाद, वशिष्ठ बाली संवाद, उपयुक्त सभी। अच्छा यहां पर गलत लिखा हुआ है, चाहे यहां पर ऐसे प्रश्न होंगे, यहां पर कौन कौन संवाद, यहां पर जो प्रश्न होंगे नहीं है, ओके नहीं है, तो विकल्प यहां से सी सही जवाब हो जाएगा। रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? ब्रजभाषा, अवधी भाषा, खड़ी बोली, उपयुक्त सभी। विकल्प बी आपका सही जवाब होगा, अवधी भाषा। तुलसीदास को उत्प्रेक्षाओं का बादशाह किसने कहा है?
तो विकल्प बी होगा उदय भानु सिंह ने। नेक्स्ट प्रश्न जो है, तुलसीदास और उनकी रचनाओं से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? विकल्प डी आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, कवितावली के किस कांड में काशी की महामारी का वर्णन है? बालकांड, अयोध्या कांड, उत्तरकांड, सुंदरकांड। विकल्प सी सही जवाब होगा उत्तरकांड। यहां पर भी देखिए पंक्ति लिखी हुई है और बोला जा रहा है कि इस पंक्ति के कवि कौन है। पंक्ति आप लोग पढ़ लीजिए पहले एक बार। यहां देखिए चार विकल्प आपके पास हैं, तो विकल्प ए होगा तुलसीदास। कवितावली किसकी रचना है? वाल्मीकि, तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास। विकल्प बी होगा तुलसीदास। कवितावली उत्तरकांड में किस शैली का वर्णन किया गया है? विकल्प डी अभिधात्मक। लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप किसकी रचना है? वाल्मीकि, तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास। विकल्प बी तुलसीदास। यहां भी पंक्ति लिखी हुई है और यहां पर इस जो भ्रमरगीत सार का पंक्ति है, अब बोला किस राग में लिखा गया वो पूछा जा रहा है यहां से। आप लोग पहले पंक्ति एक बार पढ़ लीजिए, रीड कर लीजिए। प्रीति करी दीन्ही गरे छुरी, इस टाइप से पंक्ति लिखी हुई है। ये सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट प्रश्न है आप लोग के लिए। तो ये पूछा जा रहा है कि भ्रमरगीत सार में किस राग में लिखा गया है, तो विकल्प ए होगा राग सारंग। किनके रूप रंग शरीर में समानता दिखाई बताई गई है? उद्धव, कृष्ण, सी है ए और बी दोनों, डी बलराम। विकल्प सी हो जाएगा ए और बी दोनों।
सूरदास जी के कितने प्रमुख रस बताए हैं? एक, दो, तीन, चार। विकल्प बी हो जाएंगे, दो रस बताए हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है, सूरदास जी ने कभी, सूरदास जी ने जीवन की वृत्तियां बताई है। बाल वृत्ति, यौन वृत्ति, ए और बी दोनों, ज्यादा वृत्ति। तो यहां से विकल्प सी सही जवाब होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट है, सूरदास जी किस संप्रदाय के अनुयायी थे? विकल्प डी वल्लभ संप्रदाय। कबीर बीजक में साखियों की संख्या कितनी है? 345, 354, 353, 435। विकल्प सी हो जाएगा 353। सतगुरु, सतगुर इस टाइप से जो पंक्ति लिखी हुई है, पंक्ति किसकी है? बिल्कुल आप लोग सही जवाब दे रहे हैं, विकल्प सी कबीरदास। फिर से वही पंक्ति लिखी हुई है, लेकिन पूछा जा रहा है ये जो पंक्ति लिखी हुई है कबीर ग्रंथावली किस अंग में संबंधित है? विकल्प आपका ये होगा सही जवाब, गुरुदेव को अंग। कबीर की रचनाएं किस प्रकार के काव्य की है? प्रबंध, मुक्तक, दोनों, दोनों में से कोई नहीं। विकल्प बी हो जाएंगे मुक्तक। यह है आज का अंतिम प्रश्न। गुरुदेव, गुरुदेव ने जो तीर चलाया वह था सत्य का, प्रण का, प्रेम का, परीक्षा का। तो विकल्प यहां से आपका सी सही जवाब होगा प्रेम का। तो ये था test series number, test number six था। मैंने इसमें बहुत मेहनत लगा है, आप समझिएगा कि मैं कंटिन्यू वीडियो इसलिए नहीं, नहीं डाल पा रहा हूँ क्योंकि बहुत मेहनत लग रहा है, हर तरफ से कलेक्शन करना, संग्रह करना, टाइपिंग करना, वीडियो बनाना, रिकॉर्डिंग करना, वीडियो शूट करना, फिर pdf बनाना, बहुत मेहनत है जी इस पर। तो देखते हैं अगर नेक्स्ट टेस्ट सीरीज आपको टाइम लगेगा, दो दिन लग सकता है, तीन दिन लग सकता है, चार दिन भी या एक सप्ताह भी लग सकता है। काहे कि कलेक्शन करना बहुत बड़ी बात है। देखिए हर टाइप से आपको मैंने कि मैं जो टेस्ट सीरीज करा रहा हूँ वो on the basis of latest pattern और सिलेबस पर कराया जा रहा है। ऐसा एक भी प्रश्न नहीं होगा कि आपको सिलेबस बाहर दिया जा रहा है, आपको जितना सिलेबस दिए सिलेबस में उसी के अंतर्गत सारे प्रश्नों को बनाया जा रहा है। क्यों ऐसा बनाया जा रहा है आपको बताते हैं। देखिए अगर आप कोई भी प्रश्न में फंसे, पहले पता कीजिए वो प्रश्न किस टॉपिक से आया है।
या हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत कौन सा टॉपिक आया है, या जो भी टॉपिक है, पहले टॉपिक पता, उस टॉपिक से अगर आपका मार्क्स कट रहा है, उस प्रश्न को आप सही नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उस टॉपिक को अच्छे ढंग से पढ़िए। इसलिए मैं इस प्रकार का टेस्ट सीरीज करा रहा हूं। आप कहीं भी टेस्ट देखिए, इस ऐसा टेस्ट सीरीज अपने चाहे एप्लीकेशन पर चाहे बुक में इस आपका टेस्ट सीरीज नहीं देखे होंगे। आप बिल्कुल यहाँ पर 99% बोल सकते हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम एरर लेस है। इसमें आपको 99%, 99 पॉइंट समथिंग बोल सकते हैं, क्योंकि 100% नहीं बोलता हूँ कि कुछ ना कुछ जरूर कहीं कहीं मिस्टेक हो ही जाते हैं। हर इंसान हर इंसान से कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाते हैं। तो वही है कि 99 बोल सकते हैं कि यहाँ पर आपको पूरा बिल्कुल करेक्ट ही मिलेंगे आंसर, और इसमें से आपको कम से कम 50% 60% यहीं से आपके जो मैं जितना भी टेस्ट सीरीज करा रहा हूँ, चाहे प्रीवियस सीरीज करवाया हूँ, चाहे जितना मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ, अगर ऐसे प्रश्नों को सोल्व कीजिएगा ना तो मैं गारंटी दूंगा कि इसका सिलेक्शन आपका निश्चिंत है जी। इस बार अगर इसका pdf लेना चाहते हैं तो आपको 7004501486 पर है जी। इस पर आपको करना क्या है, आपको बोलना है सर कि मुझे टेस्ट सीरीज नंबर इतना चाहिए सर, या मुझे टेस्ट 1 से लेकर 6 से चाहिए। हर टेस्ट का दस दस रुपया चार्ज है। आप उस पर उस पर आपको पेमेंट करके स्क्रीनशॉट दीजिएगा, आपको तुरंत सारे टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगे। Okay, thank you so much for watching my video.